पीएम मोदी बुधवार को देवघर पहुंचे, जहां पीएम ने विजय संकल्प रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस महागठबंधन पर जमकर हमला बोला। पीएम ने देवघर में कहा कि देश तय कर चुका है कि फिर एक बार मोदी सरकार। देवघर में आपसे आशीर्वाद लेने आया हूं, विकास के नाम पर संकल्प पर खरे उतरे। पीएम ने कहा, विश्वास है कि संथाल 19 मई को महामिलावट को पूरी तरह से साफ कर देगा। इस मौके पर मंच पर मुख्यमंत्री रघुवर दास, झारखंड लोकसभा चुनाव प्रभारी मंगल पांडे, दुमका, गोड्डा और राजमहल सीट से एनडीए के प्रत्याशी मौजूद रहे। पीएम मोदी ने कहा कि बिहार के पालीगंज में चुनावी जनसभा को संबोधित करते नजर आए, महामिलावटी लोगों के पास बस एक काम रह गया है कि मोदी की छवि को खराब करो और मोदी को हटाओ। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि आप सभी के प्यार से मैं अभिभूत हूं। एनडीए के प्रति आपका यही प्यार और समर्थन मुझे दिन रात आपकी सेवा करने के लिए प्रेरित करता है। बिहार में पीएम ने कहा कि 6 चरणों की वोटिंग के बाद देश स्पष्ट रूप से कह रहा है कि फिर एक बार मोदी सरकार। उन्होंने आगे कहा कि जितने भी ये महामिलावटी लोग हैं, ये घोर नकारात्मकता के साथ चुनाव लड़ रहे हैं। इनके पास बस दो ही मुद्दे हैं, मोदी की छवि खराब करो और मोदी को हटाओ। पीएम ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा, लेकिन इन महामिलावटी लोगों को इसका एहसास नहीं है कि मोदी आज यहां पर 130 करोड़ भारतीयों के आशीर्वाद से है। बंगाल में रोड शो के दौरान अमित शाह के रोड शो पर हमले को लेकर अमित शाह ने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई। अमित शाह ने ममता बनर्जी पर सीधे सीधे हमले के आरोप लगाए, कहा कि हमला एक नहीं बल्कि तीन तीन हुए। अमित शाह ने कहा कि ममता बनर्जी का आरोप है कि हिंसा बीजेपी कार्यकर्ताओं ने की, लेकिन बीजेपी तो पूरे देश में चुनाव लड़ रही है। देश में कहीं हिंसा नहीं होती और सभी 6 चरणों में बंगाल में हिंसा हुई है। अमित शाह ने कहा, बीजेपी ने रोड शो से पहले जो बैनर और पोस्टर लगाए थे उन्हें 3 घंटे पहले फाड़ और हटा दिया गया। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कहा कि रोड शो में कोलकाता की जनता का अभूतपूर्व समर्थन मिला। रोड शो के दौरान 3 हमले हुए, बोतल के अंदर केरोसिन डालकर भी फेंकी गई। अमित शाह ने कहा, 23 मई के बाद दीदी के दिन समाप्त होने वाले हैं और बंगाल में हम 23 से ज्यादा सीटें जीतेंगे।
बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कहा, मैं सौभाग्य से ही बचकर निकल पाया। इस दौरान शाह ने मांग की कि सुप्रीम कोर्ट जज की अध्यक्षता में एसआईटी की जांच होनी चाहिए। बीजेपी ने अमित शाह के रोड शो के दौरान कोलकाता में हुई हिंसा को लेकर चुनाव आयोग से तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष ममता बनर्जी के चुनाव प्रचार पर रोक लगाने की मांग की है। बीजेपी ने आयोग से कहा है कि ममता बनर्जी ने टीएमसी के कार्यकर्ताओं को उकसाने का काम किया है। वहीं टीएमसी ने हिंसा का आरोपी बीजेपी समर्थकों पर लगाया है। ममता बनर्जी ने कहा कि अमित शाह खुद के बारे में क्या सोचते हैं, क्या वो हर चीज से ऊपर है, क्या वे भगवान है जिसका कोई विरोध नहीं कर सकता। पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा के बाद सियासत गर्मा गई है। बीजेपी नेताओं ने ममता बनर्जी पर आरोप लगाए हैं, तो वहीं दिल्ली में ममता के खिलाफ बीजेपी ने जंतर मंतर पर धरना दिया है। भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों जैसे कि महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी तृणमूल कांग्रेस पर निशाना साधा है। फडणवीस ने बताया कि ये लोकतंत्र की हत्या है। जिस तरह से अमित शाह के रोड शो पर हमला किया गया था और पुलिस ने जवाब दिया था, मुझे लगता है कि ममता बनर्जी लोकतंत्र से हत्या करना चाहती हैं। वहीं योगी आदित्यनाथ ने कहा कि ममता बनर्जी के तहत हिंसा पश्चिम बंगाल में अराजकता का प्रतिबिंब थी। चंडीगढ़ में बुधवार की सीएम मनोहर लाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सीएम ने कहा कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के रोड शो पर हमला किया गया, उसकी मैं निंदा करता हूं। इसके साथ ही सीएम ने कहा कि हिंसात्मक कार्रवाई के माध्यम से विरोध करना उचित नहीं है। जब से वामपंथी दलों का शासन रहा तब से लोग इस तरह की हिंसा में मारे जाते हैं। सीएम मनोहर लाल ने कहा कि वामपंथी दलों का शासन चले जाने के बाद भी टीएमसी के राज में ममता ने उसी तरह का रवैया अपनाते हुए गुंडई राज किया है, जो कि उचित नहीं है। चंडीगढ़ में सीएम ने कहा कि बंगाल में ममता बनर्जी बौखलाई हुई हैं जैसी बात भी कही है। सीएम बंगाल में शासन व्यवस्था की सोच को गलत कहा है। अल्मोड़ा में बीजेपी युवा मोर्चा ने पश्चिम बंगाल में केंद्रीय नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ हुए बवाल को लेकर नाराजगी जताई है। कार्यकर्ताओं ने जिलाधिकारी के माध्यम से राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजा। ज्ञापन के माध्यम से बंगाल सरकार की बर्खास्त करने की मांग की गई। दरअसल अमित शाह के रोड शो के दौरान हमला हुआ था। हमले के आरोप ममता बनर्जी पर लगे।
पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा के बाद सियासत गर्मा गई है। इसी हमले के चलते हिमाचल के सीएम जयराम ने इसकी कड़े शब्दों में निंदा की है। हिमाचल के सीएम ने इसकी निंदा करते हुए कहा कि पश्चिम बंगाल के सीएम को 23 मई को इसका खामियाजा उठाना पड़ेगा। ममता बनर्जी के मीम विवाद को लेकर फिर से सियासत गर्म हो गई है। बीजेपी नेता प्रियंका शर्मा ने ममता बनर्जी पर निशाना साधते हुए कहा कि जेल में मुझे टॉर्चर किया गया और माफी नहीं मांगूंगी। वहीं प्रियंका शर्मा ने कहा कि मुझे डराने का प्रयास किया गया, लेकिन मैं डरी नहीं, क्योंकि अब डर की गुंजाइश नहीं है। इसके साथ ही प्रियंका शर्मा ने कहा कि मुझे किसी से बात नहीं करने दी, पार्टी और वकील से बात नहीं करने दी गई। प्रियंका ने कहा कि मैं माफी नहीं मांगूंगी, मैं केस लड़ूंगी। बसपा सुप्रीमो मायावती ने नरेंद्र मोदी पर फिर सियासी हमला बोला। कहा कि नरेंद्र मोदी खुद को दूध का धुला मानते हैं, सच्चाई यह है कि उन्होंने पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाया है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि नरेंद्र मोदी जनता के सामने दिखावा करते हैं, लेकिन उनका पूरा हिसाब किताब कालीन के नीचे होता है। मायावती ने बीजेपी और पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि मोदी सरकार दलित विरोधी है और वो दलितों को गुमराह कर रही है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने कहा कि बीजेपी शाही खर्चों वाली पार्टी है, नोटबंदी के नाम पर बड़े घोटालों को अंजाम दिया गया। कांग्रेस के स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी खराब मौसम के चलते मंडी के सुंदर नगर में प्रस्तावित न्याय रैली में शिरकत नहीं कर पाए। वहीं प्रियंका गांधी ने इसका वीडियो जारी कर मंडी संसदीय क्षेत्र से लोगों से अपील की। उन्होंने कहा कि बहुत दिल कर रहा था मंडी आऊं, मंडी का प्रोग्राम भी बना पर मौसम बहुत खराब हो गया। प्रियंका गांधी ने कहा कि खराब मौसम के चलते हेलीकॉप्टर के पायलटों ने उड़ने की इजाजत नहीं दी। उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी के लिए जनता से वोट की अपील की। आनी में सीएम जयराम ठाकुर ने सभा को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने कहा कि आनी मेरा दूसरा घर है। इस मौके पर उन्होंने मोदी सरकार का गुणगान भी किया। सीएम जयराम ने कहा कि देश में मोदी की अलग सी लहर है और हर कोई कह रहा है आएगा तो मोदी ही।
लोकसभा चुनाव के लिए अंतिम चरण के चुनाव में हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के बीजेपी प्रत्याशी के लिए पूर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल ने प्रचार तेज कर दिया है। धूमल ने लाहलडी में आयोजित नुक्कड़ सभा के दौरान कांग्रेसी नेताओं के बयानों पर पलटवार करते हुए चारों सीटों पर जीत हासिल करने का दावा किया। धूमल ने कहा कि चुनाव के अंतिम चरण में लोगों के उत्साह को देखकर बीजेपी की जीत रिकॉर्ड मतों से होगी। धर्मशाला में हिमालय विचार मंच की वर्तमान लोकसभा चुनाव और देश के समक्ष चुनौतियां विषय पर आयोजित विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें सांसद शांता कुमार ने हिस्सा लिया। शांता कुमार ने कहा कि आज आदर्श राजनीति और आदर्श नेता होते तो देश कहाँ अच्छा होता, बिना अच्छे लोगों के अच्छी राजनीति नहीं हो सकती। इसके साथ ही शांता कुमार ने कहा कि पहले नेता शब्द बड़े सम्मान से लिया जाता था, लेकिन अब अगर कोई किसी को नेता बोलता है तो लगता है कि गाली दे रहा है। वर्तमान में राजनीति का स्तर बहुत बड़ी चुनौती है। भोपाल में बीजेपी प्रत्याशी साध्वी प्रज्ञा ठाकुर स्ट्रांग रूम पहुंची। साध्वी ने स्ट्रांग रूम के बाहर तैनात कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। आपको बता दें, पुरानी जेल परिसर में स्ट्रांग रूम बनाया गया है, जहां ईवीएम मशीनों को सुरक्षित रखा गया है। स्ट्रांग रूम की सुरक्षा व्यवस्था का साध्वी ने जायजा लिया। वहीं इस दौरान बीजेपी के पूर्व मंत्री उमाशंकर गुप्ता ने तंज कसते हुए कहा कि कांग्रेस प्रत्याशी दिग्विजय सिंह मैनेजमेंट से चुनाव जीतते हैं और इसी को देखने हम लोग यहां आए हैं। संसदीय सीट से बीजेपी के प्रत्याशी शंकर लालवानी ने इंदौर के विधानसभा 5 के छत्रसाल मंडल के वार्ड नंबर 50 में जनसंपर्क किया। इस दौरान शंकर लालवानी घर और चौपाल पहुंचे। उन्होंने विश्व में भारत के स्वाभिमान और चहुमुखी विकास के लिए बीजेपी को समर्थन देने की बात कही।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर कुशीनगर में जनसभा को संबोधित करते हुए योगी आदित्यनाथ ने सपा, बसपा और कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। चंदौली में यूपी के पूर्व मंत्री बाबू सिंह कुशवाहा ने जनसभा को संबोधित कर कांग्रेस पार्टी और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया के समर्थित प्रत्याशी को सांसद बनाने की अपील की। इस दौरान बाबू सिंह कुशवाहा ने सपा बसपा गठबंधन पर जुबानी हमला बोला। इसके साथ ही बीजेपी की मोदी सरकार पर भी जमकर कटाक्ष किया। हिमालय की सबसे ऊंची चोटी में बसे भगवान रुद्रनाथ के कपाट भी देश विदेश के श्रद्धालुओं के लिए खुल रहे हैं, जिसकी तैयारियां इन दिनों जोरों शोरों पर चल रही हैं। भगवान रुद्रनाथ की डोली को वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ आम श्रद्धालुओं के लिए रखा गया है, जहां 2 दिन तक भगवान रुद्रनाथ गोपेश्वर के गोपीनाथ मंदिर में श्रद्धालुओं को दर्शन देंगे। 17 मई को सुबह मंत्रोच्चारण और पंचांग पूजा के बाद भगवान रुद्रनाथ संगर होते हुए रुद्रनाथ को रवाना होंगे। 18 मई को डोली रुद्रनाथ मंदिर में विराजमान होगी और 19 मई को ब्रह्म मुहूर्त में भगवान रुद्रनाथ जी के कपाट श्रद्धालुओं के लिए खोल दिए जाएंगे। सितारगंज में आग लगने से जलकर खाक हुए घर के पीड़ितों को समाज सेवियों ने आर्थिक सहायता दी। वहीं समाज सेवियों ने एक माह का राशन, बर्तन और 1000 की नकद धनराशि पीड़ित परिवार को दी, जिसके बाद पीड़ित परिवार ने उनका धन्यवाद किया। 19 मई को होने वाले लोकसभा चुनाव के दृष्टिगत रखते हुए शुजालपुर में फ्लैग मार्च निकाला गया। चुनाव को लेकर पुलिस ने सभी तैयारियां पूरी कर ली। आमजन में सुरक्षा और गुंडागर्दी करने वालों में भय का माहौल हो, जिले में शांतिपूर्ण मतदान के लिए शाजापुर जिले के सभी थाना क्षेत्रों में विशेष पुलिस बल के द्वारा फ्लैग मार्च निकाला गया। साइबर सिटी गुरुग्राम में डेंगू को हराने के लिए स्कूली बच्चों और नगर निगम के कर्मचारियों ने मिलकर शहर में एक रैली निकाली, जिसमें डेंगू को न होने देने के लिए जागरूकता फैलाई। रैली को गुरुग्राम नगर निगम की मेयर मधु आजाद ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
सफीदों में वेयरहाउस के अधिकारियों की लापरवाही के चलते लाखों टन गेहूं बरसात की वजह से भीगने से खराब हो गया। वहीं अधिकारियों ने मामले की सूचना दी, इसके बावजूद अधिकारी नहीं जागे और हद तो तब हो गई जब गेहूं को ढकने का कोई प्रयास नहीं किया गया। फतेहाबाद में काउंटिंग सेंटर में घुसे ट्रक को लेकर जिला उपायुक्त की प्रक्रिया सामने आई है। उपायुक्त का कहना है कि जो ट्रक काउंटिंग सेंटर में घुसा था उसके अंदर खाली संदूक थे, जिसमें काउंटिंग के बाद ईवीएम को रखकर वापस भेजा जाना था। उपायुक्त धीरेन्द्र खरगट्टा ने कहा कि ट्रक में कोई भी सामान संदिग्ध मौजूद नहीं था, लेकिन इस पूरे मामले में उपायुक्त ने मीडिया से बचना और कांग्रेस के विरोध के बाद ट्रक को वापस भेजना कई सवाल खड़े करता है। पीलीभीत के न्यूरा थाना क्षेत्र में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक सप्ताह पूर्व जन्मे नवजात को झाड़ियों में छोड़कर माता पिता फरार हो गए। वहीं बच्चे की रोने की आवाज सुनकर एक शख्स ने नवजात को उठाया और पुलिस को सूचित किया। मौके पर पहुंची पुलिस ने नवजात को अस्पताल में भर्ती करवाया, जिसके बाद मौके पर पहुंची चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम ने कानूनी कार्रवाई के बाद नवजात को अपने साथ ले गई। फिलहाल पुलिस नवजात के माता पिता की तलाश में जुटी। 12 मई को मतदान होने के बाद हिसार लोकसभा क्षेत्र के 9 विधानसभा क्षेत्रों की सभी ईवीएम मशीनें हिसार में सुरक्षित रखी गई हैं। हिसार में 3 स्थानों महावीर स्टेडियम, पंचायत भवन और गिरी सेंटर में 9 स्ट्रांग रूम बनाए गए हैं, जहां पर सभी 9 विधानसभा क्षेत्रों में ईवीएम रखी गई हैं। ईवीएम की सुरक्षा के लिए प्रशासन ने पुख्ता प्रबंध किए गए हैं। स्ट्रांग रूम को सीसीटीवी कैमरों की निगरानी में रखा गया है। वहीं स्ट्रांग रूम के बाहर सुरक्षा की दृष्टि से फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी खड़ी की गई है। नूरपुर में नशे का प्रभाव लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसको लेकर नूरपुर खेल मंच ने एक क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया। प्रतियोगिता में 32 टीमों ने हिस्सा लिया। प्रतियोगिता का फाइन टैक्सी 11 और लगान 11 टीम के बीच हुआ, जिसमें टैक्सी 11 ने जीत दर्ज कर प्रतियोगिता पर कब्जा जमाया। नूरपुर खेल मंच की ओर से विजेता टीम को 21,000 और उपविजेता टीम को 11,000 रुपए इनामी राशि और ट्रॉफी के साथ सम्मानित किया गया। समापन समारोह पर बीजेपी के जिला महासचिव रणबीर सिंह निक्का मुख्य अतिथि के तौर पर मौजूद रहे। लक्सर के टांडा मेहतोली गांव में सरकारी राशन की दुकान पर एसडीएम सोहन सिंह ने छापेमार कार्रवाई की। इस दौरान दुकान में कई तरह की खामियां पाई गई।
सरकारी राशन की दुकान के संचालक पर आरोप है कि उन्होंने सरकारी दस्तावेजों के साथ छेड़छाड़ की है, जिससे धांधली को बढ़ावा मिला है। इसके अलावा इस दौरान दुकानों से राशन की चोरी जैसे मामले भी सामने आए हैं। एसडीएम ने दुकान संचालक के खिलाफ कार्रवाई करने का आदेश जारी किया है। खजुरार मार्ग पर भूस्खलन में दो L&T मशीनें मलबे की जद में आ गई। जानकारी के मुताबिक एक पोकलैंड मशीन और उसके ऑपरेटर रवि कुमार का सुराग नहीं लग पाया है, वहीं दूसरी मशीन पूरी तरह नहीं दबी है। इसके अलावा इस मार्ग से गुजर रही एक पिकअप मलबे की जद में आ गई है और नीचे लुढ़क गई। घायल चालक को उपचार के लिए मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया गया। लोक निर्माण विभाग के अधिकारी और पुलिस मामले की जांच में जुटे। शामली में एक बंद मकान में आग लग गई, जिससे मकान में रखे कपड़ों का ढेर जल गया। इसके अलावा मकान में मौजूद कीमती सामान भी आग की चपेट में आने से खाक हो गए। आग किस कारण से लगी है ये साफ नहीं हो पाया है। गनीमत रहे कि आग के दौरान मकान मालकिन घर पर नहीं था। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। देहरादून के हल्दूचौड़ में हादसे में हुई महिला की मौत की गुत्थी आखिरकार पुलिस ने सुलझा ली है। इस मामले में पुलिस ने मृतक महिला के पति समेत अन्य 3 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। वहीं घटना के खुलासे से मृतका के परिजनों ने संतोष व्यक्त किया है। वहीं पुलिस कप्तान ने खुलासा करने वाली टीम को 2500 रुपए नगद पुरस्कार देने की घोषणा की है। मुजफ्फरनगर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। बदमाश लूट की घटना को अंजाम देने के लिए जा रहे थे, तभी पुलिस ने उन्हें चेकिंग के दौरान रोकने की कोशिश की, लेकिन बदमाशों ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। वहीं पुलिस की जवाबी फायरिंग में एक बदमाश घायल हो गया, जबकि उसका एक साथी पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया। पुलिस ने बदमाश के पास से एक तमंचा, कारतूस और बाइक भी बरामद की है। पंचकुला सिनेमा की टेरेस पर एक शख्स ने आत्महत्या करने की कोशिश की। गनीमत ये रही कि एक शख्स की नजर उस पर पड़ गई, जिसने पुलिस की मदद से बिना देरी किए युवक को सही सलामत बचा लिया। जानकारी के मुताबिक शख्स अपने पारिवारिक कलह से परेशान होकर आत्महत्या का प्रयास कर रहा था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी। कालका से रिश्तों को तार करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक पिता ने अपनी 2 बेटियों को मौत की नींद सुला दिया।
बेटियों की उम्र करीब 16 और 18 साल। कत्ल के बाद आरोपी मौके से फरार। वहीं मौके पर ही मृतका बेटियों की मां और भाई भी घर पे मौजूद थे। वहीं सूचना मिलने के बाद पहुंची पुलिस, मामले की जांच में जुटी। बुलंदशहर में दहेज के लिए एक नवविवाहिता को जिंदा जलाने का मामला सामने आया। सूचना के बाद पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर मामले की जांच शुरू कर दी। राजनीति में आने को लेकर अजय देवगन का रिएक्शन सामने आया है। अजय देवगन का कहना है कि वो कभी politics में नहीं आएंगे और उसके पीछे उन्होंने बेहद अलग तर्क दिया है। अजय देवगन ने कहा कि मैं राजनीति के लिए बहुत शर्मीला हूं, मैं भीड़ से सहज महसूस नहीं करता। हालांकि मैं कैमरे के सामने काफी सहज हूं, मैं सिर्फ कैमरे के सामने एक्सट्रोवर्ट हूं, नहीं तो मैं बेहद इंट्रोवर्ट हूं, इसलिए मैं इस समय काम करने के लिए सही नहीं हूं। धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित ने बुधवार को 92वां जन्मदिन मनाया। माधुरी दीक्षित का जन्म 15 मई 1967 में हुआ था।